Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। झारखंड में एक हजार संतावन मरीज मिले, एक्टिव केस चार हजार के पार। झारखंड में कोरोना संक्रमण मरीजों की संख्या दिन पर दिन बढ़ते जा रही है। बता दें पिछले 24 घंटे के दौरान राज्य में एक हजार संतावन कोरोना मरीज मिले हैं, जबकि प्रदेश में सक्रिय मामला 4000 पर पहुंच गया है। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार रांची से 413, बोकारो से तिरानवे, चतरा से चार, देवघर से 30, धनबाद से 110, पूर्वी सिंहभूम से एक सौ उनासी, गिरिडीह से 10, गोड्डा से 5, हजारीबाग से 30, जामताड़ा से 7, खूंटी से 17, कोडरमा से 42, लातेहार से एक, लोहरदगा से एक, पलामू से एक, रामगढ़ से 24, सिमडेगा से 6 और पश्चिमी सिंहभूम से चौरासी नए कोरोना मरीज शामिल हैं। बता दें रांची जिले में कोरोना से एक मरीज की मौत भी हुई है। ठंड से अभी राहत नहीं। राज्य के करीब करीब सभी जिलों का अधिकतम तापमान सामान्य से कम हो गया है। बता दें राजधानी का सामान्य तापमान 20 डिग्री के आसपास है। यह सामान्य से करीब तीन डिग्री सेल्सियस कम है। बता दें राजधानी सहित राज्य के कई जिलों में सुबह के नौ बजे तक कोहरा छाया रहता है। कोहरा और धुंध के कारण सूर्य की किरण खिली नहीं रही। वहीं नौ बजे के बाद ही धूप खिल रही है। बता दें हवा की गति सामान्य से थोड़ी तेज होने के कारण ठंड का एहसास ज़्यादा हो रहा है। मौसम केंद्र की ओर से कहा गया है कि सात जनवरी तक मौसम इसी तरह रहेगा। डाल्टनगंज का अधिकतम तापमान वहां के सामान्य तापमान से अढ़ाई डिग्री कम रिकॉर्ड किया गया है। झारखंड में किशोरों का वैक्सीनेशन शुरू। सोमवार से 15 से 18 वर्ष के बच्चों का वैक्सीनेशन शुरू हो गया है। बता दें झारखंड के विभिन्न क्षेत्रों में भी पहले से ही 18 वर्ष से अधिक आयु के लोगों का भी वैक्सीनेशन चल रहा है। स्वास्थ्य विभाग के निर्देश के अनुसार इन बच्चों को कोवैक्सीन लगाया जाना है। इसे लेकर स्वास्थ्य विभाग की 200 वैक्सीनेशन टीमें कार्य कर रही है। बता दें जिन किशोरों का जन्म 2005, 2006 तथा 2007 में हुआ है उन्हें टीका लग रहा है। झारखंड में महिला सशक्तिकरण को मिलेगा मुकाम। झारखंड में आधी आबादी के सशक्तिकरण को लेकर किए गए प्रयासों के परिणाम दिखने लगे हैं। नौ बरस में इन प्रयासों को और गति मिलेगी। बता दें Jharkhand state livelihood promotion society द्वारा ग्रामीण महिलाओं को आजीविका मुहैया कराने के प्रयास तकरीबन हर पंचायत तक पहुंच चुके हैं और अब हर गांव तक पहुंचाने की कोशिश को तेज किया जा रहा है। बता दें कि झारखंड में सखी मंडल की महिला समूहों के जरिए राज्य में तकरीबन सत्रह लाख ग्रामीण परिवारों को आजीविका से जोड़ा गया है। इस आंकड़े को अगले वर्ष 25 लाख तक ले जाने का लक्ष्य है।
रांची में कंटेनमेंट और बफर जोन बनाने का निर्देश। रांची जिला में कोरोना के काफी तेज बढ़ते संक्रमण को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने रांची उपायुक्त छवि रंजन को संक्रमण रोकने के लिए कंटेनमेंट व बफर जोन बनाने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा है कि जिस तरह रांची में संक्रमण बढ़ रहा है, उससे यहाँ संक्रमण रोकने के लिए विशेष उपाय अविलंब करने होंगे। उन्होंने 12 बिंदुओं में आवश्यक कार्रवाई करने के निर्देश देते हुए रांची उपायुक्त को अलग से पत्र लिखा है। बता दें, अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह के अनुसार रांची में दो सप्ताह से कोरोना का संक्रमण काफी तेजी से बढ़ रहा है। आईएमए ने सीएम हेमंत को लिखा पत्र, सख्त कदम उठाने का दिया सुझाव। आईएमए झारखंड ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखते हुए आग्रह किया है कि झारखंड में मिल रहे कोरोना संक्रमितों के आंकड़े से एक चेतावनी के रूप में लिया जाए। 24 घंटे में इसे तीसरी लहर के रूप में देखा जा सकता है। आईएमए झारखंड सरकार को सुझाव दिया है कि जल्द से जल्द सख्त कदम उठाया जाए ताकि कोरोना के बढ़ोतरी को इस राज्य में रोका जा सके। आईएमए ने कहा कि कुछ दिनों के लिए स्कूल कॉलेज बंद कर लेना चाहिए, मॉल, स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स आदि को आंशिक रूप से बंद करने पर विचार करना चाहिए। वहीं रात्रि कर्फ्यू पर भी विचार किया जाना चाहिए। इसके अलावा सबसे अधिक जरूरत है कि कोरोना से बचाव के प्रोटोकॉल का पालन करवाना चाहिए। परीक्षा देने वाले रिम्स के 40 मेडिकल स्टूडेंट संक्रमित। रिम्स में चिकित्सकों के साथ साथ मेडिकल स्टूडेंट और नर्सिंग की छात्राएं कोरोना से संक्रमित हो रहे हैं। बता दें, यह सिलसिला लगातार जारी है। अब समस्या यह हो गई है कि एमबीबीएस के 40 छात्र संक्रमित हो चुके हैं और उनकी परीक्षा सोमवार को होनी थी। सभी फर्स्ट ईयर के छात्र हैं। उनका कहना है कि इसके बाद भी परीक्षा ऑफलाइन होगा। सोमवार को होने वाली परीक्षा में भाग लेने को मजबूर हैं। छात्रों ने बताया कि संक्रमण की स्थिति को देखते हुए परीक्षा ऑफलाइन नहीं लेने का आग्रह किया गया था, मगर इस दिशा में कोई भी गंभीरता से विचार नहीं किया गया। रिम्स में नहीं है बच्चों के लिए कोई व्यवस्था, सिर्फ 27 बेड आरक्षित। रांची में कोरोना के मामले में तेजी से बढ़ रहे हैं। बता दें, एक सप्ताह में एक हज़ार से अधिक मामले कोरोना संक्रमण के आ चुके हैं। कोरोना संक्रमण का खतरा जितना बड़ों को है उतना ही खतरा बच्चों को है, मगर बच्चों के मामले में अस्पतालों में कुछ खास इंतजाम नहीं किए गए हैं। बता दें, सरकारी अस्पतालों में सिर्फ सदर अस्पताल में बेड आरक्षित किए गए हैं, वो अभी सिर्फ सत्ताईस बेड की सुविधाएँ हैं, जबकि कोरोना संक्रमित मरीजों के लिए अस्पताल में कुल 390 बेड कोरोना संक्रमण के हैं। नए साल में राज्य के प्रारंभिक स्कूलों के शिक्षकों को सरकार देगी सौगात। सरकार शिक्षकों को नए साल का गिफ्ट देने की तैयारी कर रही है। बता दें, उन्नीस सौ तिरानवे की नियमावली के आलोक में राज्य के प्रारंभिक स्कूलों के शिक्षकों को प्रोन्नति दी जाएगी। इसके लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने सभी जिलों से रिपोर्ट मांगी है। प्राथमिक शिक्षा निदेशक किरण कुमारी पासी ने सभी डीएससी को 5 जनवरी को प्रस्तावित बैठक में रिपोर्ट लेकर आने का निर्देश दिया है। बता दें, बैठक में प्रोन्नति नियमावली उन्नीस सौ तिरानवे के आलोक में विभिन्न ग्रेड में प्रोन्नति संबंधित की गई कार्रवाई की रिपोर्ट देने को है। साथ ही राज्य में नए शैक्षणिक सत्र से शुरू होने वाले उत्कृष्ट विद्यालयों में शिक्षकों के प्रतिनियोजन की रिपोर्ट लाने को कहा गया है।
गढ़वा के इकहत्तर गांवों को हाथी कॉरिडोर व इको जोन में शामिल करने का प्रस्ताव ठंडा। जंगली हाथियों को सुरक्षित रखने एवं उनसे इंसानों की जिंदगी व संपत्ति की रक्षा करने के लिए वन विभाग के निर्देश पर गढ़वा दक्षिणी वन क्षेत्र के पांच प्रखंडों के इकहत्तर गांवों को हाथी कॉरिडोर व इको सेंसिटिव जोन में शामिल किए जाने का प्रस्ताव अभी भी लंबित है। बता दें, वन विभाग द्वारा पिछले वर्ष ही वन्य प्राणी प्रमंडल रांची को प्रस्ताव भेजा गया था, लेकिन अब तक इस प्रस्ताव के लंबित रहने से हाथियों के उत्पात को रोकने के लिए विभाग की ओर से कोई विशेष पहल नहीं हो पा रही है। झारखंड के लाखों युवाओं के लिए रोजगार का सुनहरा अवसर। राज्य में उद्योगों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से तैयार नीतियों में से एक इथेनॉल पॉलिसी को वित्त विभाग में यह कहते हुए स्पष्टीकरण मांगा था कि इसकी कोई जरूरत फिलहाल नहीं है। बता दें, केंद्र सरकार पहले से ही इथेनॉल पॉलिसी बना चुकी है और इससे राज्य की नीति में कोई खास अंतर नहीं है। राज्य में तैयार प्रस्ताव के अनुसार यहाँ बड़े उद्योगों के लिए निवेश करने वाले उद्योगों को अधिकतम 50 करोड़ रुपए तक की सब्सिडी दी जाएगी, जबकि लघु उद्योगों के लिए यह राशि 10 करोड़ रुपए होगी। अब उद्योग विभाग ने कोई खास परिवर्तन किए बगैर ही इस नीति पर पुनर्विचार करने का आग्रह वित्त विभाग से किया है। आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक आज शाम चार बजे। कोविड 19 संक्रमण के बढ़ते मामलों को देखते हुए राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक सोमवार को होगी। बता दें, प्रोजेक्ट भवन में शाम चार बजे से होने वाली बैठक की अध्यक्षता मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन करेंगे। इसमें राज्य के ग्रामीण और शहरी इलाकों में भीड़ इकट्ठा होने देने से रोकने की रणनीति तय की जाएगी। लॉकडाउन का स्वरूप निर्धारित किया जाएगा। बैठक में 18 वर्ष से कम उम्र के बच्चों व युवाओं को संक्रमण से बचाने पर विशेष चर्चा की जाएगी। इसके लिए शिक्षण संस्थानों को तत्काल बंद करने का निर्णय लिया जा सकता है। इसके अलावा कार्यालयों समेत सार्वजनिक जगहों पर लोगों की संख्या नियंत्रित करने के लिए भी विचार पर फैसला लिया जाएगा। झारखंड में स्कूल, कॉलेज, पार्क, क्लब, मंदिर 15 जनवरी तक बंद करने की अनुशंसा। झारखंड में शीघ्र ही नाइट कर्फ्यू लागू हो सकता है। बता दें, स्कूल, कॉलेज, कोचिंग संस्थान सहित तमाम शैक्षणिक संस्थान बंद हो सकते हैं। धार्मिक स्थलों पर भी श्रद्धालुओं के जाने पर रोक लग सकती है। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने गृह, कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के सचिव को पत्र लिखकर 15 जनवरी तक सभी public park, sport complex, swimming pool, gym, indoor stadium आदि बंद करने की अनुशंसा की है। वहीं हॉट बाजार बंद करने की अनुशंसा नहीं की गई है, लेकिन इसमें शारीरिक दूरी के अनुपालन तथा नियमित निगरानी जरूरी बताया गया है। सेल्फी लेने में फिसला पैर, खोज को लेकर तीन दिनों से चलाया जा रहा अभियान। तमासिन जलप्रपात में तीन दिन पहले डूबे युवक की खोज जारी है। बता दें, प्रशासन एवं संयोजन यह मान चुका है कि युवक अब जीवित नहीं है। युवक का शव को निकालने को लेकर तीन दिनों से जद्दोजहद किया जा रहा है। गोताखोरों की टीम लगातार तीसरे दिन युवक का शव की तलाशी के लिए कोशिश में जुटी है। रविवार को देर शाम तक प्रयास किया गया, लेकिन सफलता हाथ नहीं लगी।
2022 में खत्म हो जाएगी महामारी कोरोना। WHO WHO प्रमुख ने कहा है कि कोरोना वायरस महामारी 2022 के अंत तक खत्म हो जाएगी यदि हम मिलकर असमानता खत्म कर दे। बता दे, घेब्रेसियस ने यह संदेश अपने नए साल के संबोधन में दिया। इस बीच 2022 की शुरुआत के साथ ही दुनिया भर में कोरोना महामारी को तीसरा साल शुरू हो गया है। बता दें, घेब्रेसियस ने कहा कि कोई भी देश महामारी के खतरे से अछूता नहीं है। हमारे पास कोविड नाइन्टीन को रोकने और उसका इलाज करने के लिए कई नए तरीके हैं, लेकिन जब तक असमानता जारी रहेगी तब तक इस वायरस के जोखिम उतने ही अधिक होंगे। धन्यवाद। हमें आप बताएं कि WHO के अनुसार कोरोना का अंत 2022 में होगा या नहीं। साथ ही साथ आप कोरोना गाइडलाइन का पालन कितना कर रहे हैं, आप अपना सुझाव कमेंट बॉक्स में अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।